नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश आप सभी का एक बार फिर अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम देखेंगे open circuit test in transformer, ये हम क्यों करते हैं और कैसे करते हैं ये हम जानेंगे। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ आप देख पा रहे हैं कि मैंने क्या है Transformer का इक्विवेलेंट, जिसमें मैंने क्या है ये नॉन लीनियर पैरामीटर जो है, जैसा कि हमने पिछले वीडियो में बात की थी कि आर जीरो और एक्स जीरो जो है ये आपके क्या हैं, दोनों ही नॉन लीन नॉन लीनियर पैरामीटर हैं। ठीक है, अब देखिए ये नॉन लीनियर क्यों है इसके बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। जैसा कि यहाँ आप इस ग्राफ में देख पा रहे हैं कि एक जो है आपका वर्किंग कंपोनेंट है और एक आपका मैग्नेटाइजिंग कंपोनेंट है करंट का, तो इसे हम आई म्यू बोलते हैं और इसे जो है हम I W से रिप्रेजेंट करते हैं। तो देखिए ये जो Open Circuit Test है ये आपका रेटेड वोल्टेज पर किया जाने वाला टेस्ट है। ठीक है, रेटेड वोल्टेज का मतलब हो गया आपका जो सप्लाई वोल्टेज है उस पर ये किया जाएगा। और देखिए ये आपके जो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट हैं वोल्ट मीटर, एमीटर और वोल्ट मीटर, ये क्या है आपके लो वोल्टेज साइड पर कनेक्ट होंगे और हाई वोल्टेज को आप क्या रखेंगे, ओपन रखेंगे। ठीक है, तो यहाँ जैसा कि हाई वोल्टेज साइड जो है वो आपकी ओपन सर्किट है और लो वोल्टेज साइड पर आप ये टेस्ट कर रहे हैं। तो देखिए जैसे आप लो वोल्टेज पर वोल्ट मीटर जो रीडिंग मेजर करेगा वो क्या होगी, तो देखिए वो क्या है एक्टिव पावर मेजर करेगा। तो W इक्वल्स टू आपका क्या होगा, आपका सप्लाई वोल्टेज गुणा नो लोड करंट और पावर फैक्टर आपका कोस थीटा जीरो। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये जो थीटा है ये आपका क्या है, वोल्टेज और करंट के बीच एंगल है, और वोल्टेज कौन सा, सप्लाई वोल्टेज, और करंट कौन सी, नो लोड करंट। ये जो है आपकी, ये आपकी आई जीरो है नो लोड करंट। ठीक है, तो इससे आप पावर फैक्टर जो है cos theta zero equals to ये आप मेजर कर लेंगे वी आई जीरो से। अब जब देखिए आपको थीटा पता लग जाएगा तो आपको देखिए I W और आई म्यू भी आपको पता लग जाएगी, क्योंकि देखिए I W जो है वो आपका कौन सा है, ये वाला कंपोनेंट है I W. तो ये देखिए एंगल के साथ जो आपका इसकी वैल्यू जो होगी वो क्या होगी I W की, तो इक्वल्स टू आपकी होगी नो लोड करंट और कोस थीटा जीरो, और मैग्नेटाइजिंग कंपोनेंट जो है वो आपका होगा आई जीरो sine theta zero. जब आपके पास ये दोनों वैल्यू आ जाएगी तो आप क्या है, ये जो आर जीरो और एक्स जीरो जो है शंट ब्रांच पैरामीटर, इनको शंट ब्रांच क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ये आपका देखिए प्राइमरी साइड पर कनेक्ट है और ये क्या है शंट में कनेक्टेड है, तो इसलिए आर जीरो और एक्स जीरो जो है वो हम Open Circuit Test से मेजर करेंगे। तो चलिए देखिए यहाँ आर जीरो की वैल्यू जो है वो क्या हो जाएगी, क्योंकि आपने I W निकाल लिया, वी डिवाइडेड बाई, क्योंकि देखिए वी जो है आपका आर जीरो के अक्रॉस भी है और एक्स जीरो के अक्रॉस भी है, लेकिन करंट जो है इसके अंदर आपकी वर्किंग करंट है और इसमें मैग्नेटाइजिंग करंट है, तो आर जीरो की वैल्यू क्या हो जाएगी, V divided by I W, और एक्स जीरो की जो वैल्यू है वो आपकी हो जाएगी V divided by I mu. तो इस तरह से आप ये जो पैरामीटर हैं शंट पैरामीटर, इनको आप मेजर कर लेंगे। ठीक है, तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम शॉर्ट सर्किट टेस्ट जो है उसके बारे में बात करेंगे और इन दोनों में जो डिफरेंस है उसकी भी चर्चा करेंगे। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।